Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप सभी लोग देख रहे हैं कि आपकी शाम को सात बजे डेली प्रैक्टिस सेशन होता था, ठीक है, डेली शाम को सात में प्रैक्टिस सेशन होता था और इसी क्रम में आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यूथ की क्वेश्चंस, ठीक है। यूथ के जितने भी ऑप्शनल क्वेश्चंस हैं सारे हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। आज से स्टार्ट हो गई है आपकी मैराथन, ठीक है। फास्ट वे में सब कुछ कंप्लीट होता जाएगा, परेशान नहीं होना है, बस आपको जुड़ना है Vaishnavi free Education class के साथ, ठीक है। अगर आप क्लास में नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन टाइम पे मिलते जाएं, ठीक है। चलिए, तो हमारी जो क्लास है वो कौन से सब्जेक्ट के लिए है, वो है आर्ट ड्राइंग टीचर के लिए, ठीक है। तो जो भी आर्ट सब्जेक्ट से यूथ कंपटीशन से पढ़ना चाहता है तो बिल्कुल से पढ़ लीजिए, अभी टाइम है, एग्ज़ाम की डेट अभी नहीं आई हुई है, तो बिल्कुल से जुट जाइए, ठीक है। चलिए, और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सभी लोगों को बुला लीजिए ताकि किसी का भी लॉस ना हो, सभी लोग टाइम से जुड़ जाए। चलिए, शाबाश। हाँ, सभी लोगों को good evening, good evening, good evening मेरे बच्चों, गुड इवनिंग। चलिए, शाबाश। चलिए, हाँ, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, गुड इवनिंग। चलिए चलिए, तो देखिए हम आपको फिर से एक बार बता देते हैं, शाम को सात बजे जो है आपका practice set स्टार्ट हो गया है यूथ का, ठीक है। और एक हमारी जो दूसरी क्लास होती है शाम को तीन बजे होती है, जिसका कोई भी कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री में कंप्लीट कोर्स करवाया जा रहा है, पॉइंट में, ठीक है, पॉइंट वाइज चल रहा है, ठीक है। तो सभी लोग शाम को तीन बजे देख लीजिएगा अगर मन हो, बाकी शाम को जो सात बजे है वो अपना प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट हो रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं, <clears throat> अध्यायवार चलेंगे, बिल्कुल चैप्टर वाइज सॉल्व पेपर है। चलिए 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 चलिए, तो पहला चैप्टर हमें क्या पढ़ना है, भारतीय प्रागैतिहासिक कालीन चित्रकला पढ़नी है, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है, मटक मटक के धीरे धीरे से आप लोगों की तरह। चलिए तो देख लीजिए, पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि भारतीय पुरातत्व का जनक या पिता किसे कहा जाता है? Sir John Marshall, sir Alexander Cunningham, Stella Kramrisch, K N Dikshit. बताइए सभी लोग। हाँ, सभी लोगों को गुड इवनिंग है। अब आ जाइए जल्दी से अपने फॉर्म में और करिए, शाबाश। चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल धुआंधार तरीके से चलना है। हम्म, शाबाश, वेरी गुड। चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। आंसर की तरफ आपका बिल्कुल सही है, option B sir Alexander Cunningham, ठीक है। सिंपल सा था, बच्चा बच्चा बता देगा। बताइए दूसरा क्वेश्चन है, सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति कौन सी है? भीमबेटका पेट्रोग्लिफ्स, बादामी गुफाएं, अजंता गुफाएं, एटकल की गुफाएं। बताइए।
क्या है राइट आंसर? छापो जल्दी से। हम्म चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। आपका बिल्कुल करेक्ट है ऑप्शन ए, ये है भीमबेटका पेट्रोग्लिफ्स। आगे चलते हैं। तराशे गए चमकीले पत्थरों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए? पुरा पाषाण काल में, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल। बताइए, तराशे गए चमकीले पत्थरों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए? राइट आंसर होता है आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन सी, नव पाषाण काल में। आगे चलते हैं। उस विकल्प या उत्तर का चयन करें जो रायगढ़ के पूर्व ऐतिहासिक कला का हिस्सा नहीं है। उदयगिरी, अमर गुफा, बसाना झार, बोटाल्टा। बताइए क्या है राइट आंसर? हम्म सभी करिए, सभी शाबाश। और सभी बिल्कुल से टाइम से आ जाया करें, बिल्कुल शाम को सात बजे। चलिए आंसर करेक्ट है ऑप्शन ए उदयगिरी। आगे आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए पूछा जा रहा है भीमबेटका की पाषाण गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? डिटेल्स नहीं पढ़ेंगे अभी, डिटेल्स नहीं पढ़ेंगे, डिटेल्स पढ़ेंगे वहां पर जहां पर हमें लगेगा कि हाँ पढ़ने की ज़रूरत है। भीमबेटका की पाषाण गुफाएं कहाँ हैं? सतपुड़ा की पहाड़ियों में, विंध्याचल की पहाड़ियों में, गंधमर्दन की गुफ-, पहाड़ियों में या फिर छोटा, छोटा नागपुर की पहाड़ियों में। भीमबेटका की पाषाण गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? हम्म बिल्कुल आंसर की बात करते हैं। ऑप्शन बी ये है विंध्याचल की पहाड़ियों में। कहाँ पड़ता है? एमपी में, मध्य प्रदेश में। आगे चलते हैं। आगे पूछा जाएगा भीमबेटका की गुफाएं किस शहर के नज़दीक हैं? कलकत्ता, भोपाल, पुणे, औरंगाबाद। बताइए किसके नज़दीक हैं? मध्य प्रदेश में है तो किसके नज़दीक होंगी? भोपाल के। आगे आगे पूछा जा रहा है पुरा पाषाण काल के दौरान बने भीमबेटका के चित्र कौन से हैं? हाथी, जंगली सांड, बाघ की, भाले के साथ शिकार करते मानव, मेढक और सांप, जेब्रा और बकरी। सभी करिए सभी आंसर और फास्ट। सेवेंथ का क्या होगा? हम्म चलते हैं आंसर की तरफ। आंसर देख लेते हैं क्या दिया जा रहा है आंसर। यहाँ पर तो है ही नहीं। चलिए देखते हैं क्या है आंसर करेक्ट।
आंसर दिया जा रहा है इसमें बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन ए, हाथी, जंगली सांड और बाघ। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पूर्व ऐतिहासिक कला केंद्र रायगढ़ कहाँ पर है? बिहार में, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, छत्तीसगढ़ में। टीजीटी 2016 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पूर्व ऐतिहासिक कला केंद्र रायगढ़ कहाँ पर है? हम्म, छापो जल्दी से सभी लोग, सभी लोग शाबाश। हम्म, ऐसे ही चलेगी अब डेली, बिल्कुल से धुआँ धुआँ। आगे चलते हैं आंसर की तरफ, बिल्कुल सही है ऑप्शन डी छत्तीसगढ़। आगे आगे है भीमबेटका गुफा के चित्र हैं बुद्ध जातक कहानियां, भगवान शिव, सांप्रदायिक सभा, झरनों का चित्र। बताइए भीमबेटका गुफा के चित्र कौन से हैं? हम्म, सभी को करना है। चलो आंसर बिल्कुल सही है ऑप्शन सी सांप्रदायिक सभा। आगे आगे बढ़ते हैं, चलिए चलिए जल्दी से। चलो पूछा जा रहा है पंचमढ़ी की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु। ये भी टीजीटी 2016 का क्वेश्चन है। सिंपल से ही क्वेश्चन बनते हैं, ज़्यादा हाई लेवल के नहीं, सिंपल से। आंसर सही है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में। आगे पूछा जा रहा है मिर्जापुर के पूर्व ऐतिहासिक चित्रों में हम किसकी छवियां देख सकते हैं? घोड़े और हाथी, हिरन और जेब्रा, बुद्धा, मुर्गी और कौवे। ये भी टीजीटी 2016 का है। हम्म, सभी को करना है। चलिए चलते हैं आंसर की तरफ। ऑप्शन ए सही होता है, घोड़े और हाथी। शाबाश, सभी लोग ऐसे ही करिए, बिल्कुल धुआँ धुआँ उड़ा दीजिए। सौ बार पढ़ चुके होंगे आप लोग। पूछा जा रहा है मिर्जापुर की पहाड़ जो गुफाएँ हैं किस राज्य में स्थित हैं? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार। जिसके पास बुक है वो बुक से आंसर नहीं करेगा, ठीक है, चीटिंग नहीं करनी है, खुद के साथ चीटिंग करनी हो तो भाई सब खोल लीजिए। हम्म, यहाँ पर ये देखना है कि हमें कितना तैयार है, अपनी होशियारी नहीं दिखानी है कि आप बुक से देखो, ये गलत बात है, ठीक है। सभी लोग खुद से करेंगे आंसर, ठीक है। आप लोग तो होशियार बच्चे हैं, शेर हैं, है ना। चलिए बिल्कुल सही है। तो देखिए मिर्ज़ापुर की गुफाएं कहाँ पड़ती हैं? अपने उत्तर प्रदेश में पड़ती हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
आगे पूछा जा रहा है, भारतीय पुरातत्व का जनक या पिता किसे कहा जाता है? 2016 के क्वेश्चन चल रहे हैं, देख लीजिए। Sir John Marshall, sir Alexander Cunningham, Stella Kramrisch, K N Dikshit. छापो। हम्म हम्म शाबाश, खुद से ही करना है आंसर। हम्म चलिए, जिसके पास बुक है बहुत अच्छी बात है, आप लोग बढ़िया अच्छे से तैयारी करिए। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। बिल्कुल सही है option B sir Alexander Cunningham. ठीक है, चलिए बातों से ज़्यादा काम पे ध्यान दीजिए। चलिए पूछा जा रहा है भारतीय पुरातत्व विज्ञान का जनक किसे समझा जाता है? Sir John Marshall, sir Mortimer Wheeler, sir Alexander Cunningham, sir Marc Aurel Stein. छापो। हम्म सभी को करना है। चलिए शाबाश। आंसर की बात करते हैं option C sir Alexander Cunningham. ठीक है, हम्म ऑप्शन सी, यहीं पर सब रिपीट हो जाएगा, परेशान मत होइए। बताइए प्रागैतिहासिक चित्र सामान्यतः निर्मित किए गए हैं तेल पेस्टल से, जल रंग से, स्याही से, गेहूँ सॉरी गेरू व चारकोल से। छापो। डेली शाम को सात बजे ये क्लास होगी। अब डेली आज पहला दिन है और सभी लोग बिल्कुल से टाइम से शाम को सात बजे बैठ जाइएगा। ठीक है, चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। आंसर आ गया है ऑप्शन डी गेरू व चारकोल से। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं आगे की तरफ। चलिए क्वेश्चन आ गया, भारतीय पुरातत्व के जनक कौन है? देख रहे हैं कितने बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, रट जाएगा यहीं पर। Sir John Marshall, D N Gordon, Stuart Piggott, sir Alexander Cunningham. कौन है बता दीजिए। हम्म आप लोग तो शेर हैं ना। हम्म तो वैसे ही करिए आंसर बिल्कुल फटाफट, शाबाश। चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। आपका सही है option D sir Alexander Cunningham. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। कोई बातचीत नहीं, केवल पढ़ाई। आय हाय, शादी वाला क्वेश्चन आ गया। करिए, कराइए इनकी शादी। कौन दुल्हन किसके साथ बैठेगी? बैठाओ जल्दी से। आदमगढ़ शिलाश्रय चित्र, मिर्जापुर गुफाएं, वेलारी गुफाएं, सिंगनपुर गुफाएं। बैठाओ, कौन सी दुल्हन किसके साथ अच्छी लगेगी? हम्म। <laughs> चलिए सभी लोग करिए आंसर।
हम्म चलिए कर लीजिए आप लोग पहले, फिर बताते हैं। हम्म चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। आपका ऑप्शन थोड़ा सा बड़ा करके दिखाते हैं आप, ठीक है। चलिए हम्म चलिए देख लेते हैं। चलिए तो देखिए आदमगढ़ जो पहाड़ी है, हमने जब आपको पढ़ाया था कहाँ पर, होशंगाबाद में है। मिर्ज़ापुर कहाँ है, अपने उत्तर प्रदेश में है। कौन सी पहाड़ी पर है, कैमूर पहाड़ी पर है। वैलारी जो है ये कहाँ पर है, वैलारी है ये दक्षिण में है, अपने दक्षिण भारत की है। सिंघनपुर गुफाएं कहाँ हैं, इनकी तो भैया शादी पहले से हो चुकी है, बैठी हैं महारानी गुस्सा। तो क्या है राइट आंसर, रायगढ़ रियासत में, ठीक है। तो ये चारों ऑप्शन है आपको बन गए हैं। चलिए आंसर ए सही होता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, पूछा जा रहा है, चलिए पूछा जा रहा है मध्य प्रदेश की प्रागैतिहासिक कालीन गुफा भीमबेटका का अन्वेषण किस पुरातत्ववेत्ता ने किया था? V S Wakankar, H D Gordon, V S Sakhalkar, P D Dave. Bhimbetka की बात हो रही है, क्या होता है राइट आंसर? हम्म सभी को करने हैं, बिल्कुल से स्टार्टिंग से है आज, जुड़ जाइए जल्दी से। और जो बच्चे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन तुरंत फटाफट मिल जाए, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको टेलीग्राम की लिंक भी मिल जाएगी, आप वहां से जुड़ जाइएगा, तो वहां भी सारी सूचनाएं दे देते हैं हम, ठीक है। चलिए आंसर की तरफ, ऑप्शन ए वी एस वाकणकर। आगे प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का विषय क्या है? आखेट, पशु पक्षी, युद्ध, उपर्युक्त सभी। बताइए प्रागैतिहासिक काल। रट जाएंगे, रट जाएंगे आप लोगों को, परेशान नहीं होना है, बस पढ़ते जाइए, जितना पढ़ा रहे हैं सब पढ़ते जाइए बस। हम्म क्या है राइट आंसर? शाबाश, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। बिल्कुल से धुआं धुआं चलना है, स्लो नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे पूछा जा रहा है प्रागैतिहासिक चित्रों की धरातल क्या है? कपड़ा, शिला, कागज, कैनवास। बताइए। हम्म कुछ लोगों को, कुछ लोग तो लगा देंगे कि भाई हमारा चेहरा ही हमारी प्रागैतिहासिक चित्रों की धरातल है, है ना, क्योंकि आप लोग पोत लेते हैं दुनिया भर का मेकअप, वही तो है आप लोगों का प्रागैतिहासिक चित्र का धरातल, है ना। चलिए आंसर सही है ऑप्शन बी शिला, ठीक है। ये पत्थरों पर अपनी चित्रकारी करते थे, अपने फेस पे नहीं करते थे। आगे फिर पूछा जा रहा है भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के लेखक कौन थे? अजीत घोष, जगदीश गुप्त, अमरनाथ दत्त, एंडरसन। बताइए एंडरसन है ये।
क्या होता है भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के लेखक कौन थे? बिल्कुल से फास्ट, स्लो नहीं, पहिया लगवा लो पाँव में, फास्ट चलो। वेरी गुड। हम्म, कुछ बच्चे तो इतने बिल्कुल से बहुत होशियार हैं, लेकिन आप लोग पता नहीं कैसे क्या करते रहते हैं, बहुत स्लो चलने लगे हैं। आंसर तो सही दे रहे हैं, बहुत धीमे चलते हैं। ऑप्शन बी जगदीश गुप्त। आगे, गेरू क्या है? पेस्टल है, जल रंग है, भूमिज रंग है, इनमें से कोई नहीं है। क्या है गेरू? छापो। हम्म बिल्कुल आंसर सही है ऑप्शन बी, ये भूमिज रंग है, ठीक है, खनिज रंग भी कहते हैं इनको। आगे चलते हैं। प्रागैतिहासिक चित्रों का मुख्य विषय क्या है? भूदृश्य चित्रण, व्यक्ति चित्रण, पशु आखेट, पौराणिक। बताइए बताइए, ऑप्शन ए होगा कि ऑप्शन डी होगा? क्या होगा? अच्छा, होशियार हो गए हैं सभी लोग, मैम के विपरीत चल रहे हैं भाई। चलिए हम भी चल देते हैं आपके पीछे। ऑप्शन सी पशु आखेट, ठीक है, ऑप्शन सी सही होता है, कंफ्यूज नहीं होना है। आगे, प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज किसने की थी? जॉन कार्लाइल ने, आर्चीबाल्ड कार्लाइल ने, जेम्स फर्ग्यूसन ने, सी डब्ल्यू एंडरसन ने। बताइए, प्रागैतिहासिक शैलचित्रों की खोज किसने की थी? छापो जल्दी से, स्लो नहीं होना है, है ना, फास्ट चलना है। चलिए बिल्कुल से टक्कर दीजिए एक दूसरे को, कोई आगे नहीं निकलने पाए। आगे निकल रहा है तो समझ लीजिए आपका पत्ता साफ। हम्म शाबाश, वेरी गुड। आंसर है ऑप्शन बी आर्चीबाल्ड कार्लाइल। इतना तो पता है कि कार्लाइल है, लेकिन कौन सा वाला? आर्चीबाल्ड वाला, ठीक है, याद रखना है। आगे फिर आता है बिल्लास रंगम गुफा किस राज्य में है? छापो, पीजीटी का क्वेश्चन है ये। बताइए बिल्लास रंगम गुफा किस राज्य में है? केरल, तमिलनाडु, गोवा, मध्य प्रदेश। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं, देख लेते हैं भाई क्या है। ऑप्शन बी तमिलनाडु में, ठीक है। आगे आगे आ जाते हैं अपने आगे आगे ये आ गया। प्रागैतिहासिक कालीन अधिकांश चित्र जो मिले हैं वो कहाँ पर मिले हैं? पुरा पाषाण काल में, मध्य पाषाण काल में, नव पाषाण काल में, आधुनिक काल में। बताइए, छापो जल्दी से। हम्म, शाबाश, बिल्कुल सिंपल सा है। ऑप्शन सी ये है नव पाषाण काल में, ठीक है। आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है उत्तर पाषाण काल की चित्रकला के प्रमुख उदाहरण किसमें मिलते हैं? बेलारी में, सिंघनपुर में, मिर्जापुर में, इनमें से सभी में। ये सब रटे होने चाहिए, ऐसे क्वेश्चन है ये।
हम्म करो सभी। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। आपका बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी इनमें से सभी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पूछा जा रहा है गुफा मानव लोग, गुफा मानव लोग भित्ति चित्रण के लिए किस प्रकार के रंगों का प्रयोग करते थे? खनिज रंग, मिट्टी के रंग, रासायनिक रंग, वानस्पतिक रंग, बताइए। छापिए जल्दी से। चलिए बिल्कुल सिंपल सा है, ऑप्शन बी मिट्टी के रंग। ठीक है, मिट्टी के रंग। आगे पूछा जाता है इसका खनिज रंग भी हो सकता है। ठीक है, गुफा मानव जो था वो खनिज रंग का भी प्रयोग करता था। ठीक है, इसको भी याद रखिएगा, ये केवल मिट्टी का रंग दे रहा है, ऐसा नहीं है, खनिज रंग भी होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। 29 प्रागैतिहासिक कला का अर्थ क्या है? आधुनिक कला, मध्यकालीन कला, सिंधु घाटी सभ्यता की कला, ऐतिहासिक काल के पूर्व की कला। बताइए क्या है प्रागैतिहासिक कला का अर्थ? चलिए आंसर देखते हैं, ऐतिहासिक काल के पूर्व की कला। ठीक है, बहुत सिंपल सा है, ऑप्शन डी। आगे पूछा जा रहा है ऑरिग्नेशियन एवं हम्म ऑरिग्नेशियन एवं मैग्नेडेलियन शब्दावली किस संदर्भ में प्रयुक्त होती है? बरोक कला, पूर्व ऐतिहासिक कला, पुनर्जागरण कला, रोकोको कला। बताइए। हम्म शाबाश, सभी लोग करिए, बात कम पढ़ाई ज़्यादा। हम्म शाबाश, आपका बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन बी पूर्व ऐतिहासिक कला। आगे बढ़ते हैं, फिर से बतानी है इनको, शादियां करवानी है इनकी, करवाओ जल्दी से। कोहबर, कावड़ा पहाड़, आदमगढ़, चक्रधरपुर। छापिए, छापो छापो, शाबाश। चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे आंसर पे चलते हैं, यहाँ पर बताते हैं। तो देखिए कोहबर का जो संबंध है कहाँ पर है? ये मिर्ज़ापुर में है। कावड़ा पहाड़ कहाँ पर है? ये रायगढ़ में है। आदमगढ़ जो है ये होशंगाबाद में है। चक्रधरपुर जो है ये झारखंड में है। चारों इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल से रट लीजिए। कोहबर मिर्ज़ापुर में, कावड़ा पहाड़ रायगढ़ में, आदमगढ़ होशंगाबाद में, चक्रधरपुर झारखंड में। ठीक है, हम्म चलिए शाबाश, आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं, कौन सा कथन असत्य है ये पूछा जा रहा है, बताइए कौन सा असत्य है। प्रागैतिहासिक चित्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन असत्य है? प्रागैतिहासिक चित्रों का विषय मुख्य शिकार रहा है। प्रागैतिहासिक चित्र गुफावासियों द्वारा बिना किसी कला दक्षता के बनाए गए। प्रागैतिहासिक चित्रों में दमकता लाल, चमकता नीला एवं प्रफुल्ल हरा। बताइए चारों ऑप्शन में क्या है? सभी करिए, सभी सभी लोग करिए, सभी, शाबाश। हम्म चलिए आंसर बताते हैं। ऑप्शन सी होगा प्रागैतिहासिक चित्रों में दमकता लाल, चमकता नीला, प्रफुल्ल हरा। ये चीज़ थोड़ी ना थी प्रागैतिहासिक में। प्रागैतिहासिक तो पुराना था, उधर पर कुछ नहीं था, केवल खनिज रंग थे। आगे आगे पूछा जा रहा है अल्टामीरा की गुफाएं किस चित्र का अधिक प्रयोग की हुआ है? बैल, हाथी, भालू, जंगली भैंस। बताइए क्या होता है? हम्म बिल्कुल ऑप्शन डी ये है जंगली भैंसा। ठीक है, आगे पंचमढ़ी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, पश्चिम बंगाल में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में। सभी करिए, सभी फास्ट चलेंगे, फास्ट। हम्म शाबाश, करिए सभी। हम्म बहुत सिंपल सा है। चलिए बढ़ते हैं आंसर की तरफ। ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में। आगे अशोक के किस शिलालेख पर मयूर का आकृति है? इलाहाबाद, सारनाथ, लुम्बिनी, नंदगढ़। मयूर की आकृति किस पर है? कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अगर गलत हो रहा है तो आप तुरंत स्क्रीनशॉट लीजिए और जैसे ही फ़ोन खोलिए थोड़ी देर बाद उसको देख लीजिए। ठीक है, वहाँ से आपके वो भी कंप्लीट हो जाएंगे जो गलत हो रहे हैं। आंसर की बात करते हैं, ये है नंदगढ़। ठीक है, यहाँ पर मयूर की आकृति मिलती है। आगे बढ़ते हैं, नवपाषाण युग में मानव कहाँ रहता था? जंगल में, बस्ती में, शहरों में, पहाड़ों में। बताइए कहाँ रहता था, शहरों में कि जंगल में? <laughs> चलिए कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन बी बस्तियों में। ठीक है, आगे चलते हैं थर्टी सेवन की तरफ। चलिए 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 चलिए, आ गया मटक मटक के, ये है। बताइए भारतीय चित्रकला का प्राचीन केंद्र कहाँ पर है? गुजरात में, महाराष्ट्र में, दिल्ली में, जयपुर में। चित्रकला का प्राचीन केंद्र पूछा है।
छाप दीजिए। हम्म चलिए, शाबाश। आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी ये है महाराष्ट्र। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पूछा जा रहा है आदि मानव चित्र बनाने के लिए किन रंगों का प्रयोग करता था? जानवरों की चर्बी में रंग मिलाकर, खड़िया मिट्टी, गेरू के रंग, काला रंग। बताइए। थर्टी एट हम्म बताइए। हम्म तो देखिए आंसर की बात करते हैं। ऑप्शन ए, जानवरों की चर्बी में ये रंग मिलाकर करता था। ठीक है, आगे। आज थोड़ा सा धुंधला धुंधला सा है, पता नहीं क्यों, कल से अच्छे से होगा। ठीक है, नवपाषाण युग में लोगों ने निम्नलिखित में से किस एक को अपनाकर मूलभूत प्रौद्योगिकी परिवर्तन किया था? आखेट, कृषि, नवपा सॉरी व्यापार, मछली पालन। बताइए। नवपाषाण युग में, बताइए। हाँ शाबाश, बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आगे आंसर की तरफ। ऑप्शन बी ये है कृषि। आगे चलते हैं। प्रागैतिहासिक काल के चित्रों में सबसे अधिक चित्र किस प्रकार के मिले हैं? पशुओं के चित्र, आखेट के चित्र, मनुष्यों के चित्र, औजारों के चित्र। बताइए। सभी लोग करिए, बिल्कुल शाबाश। आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी है सच में, सबके आंसर अच्छे आ रहे हैं, सौ बार पढ़ चुके हैं कम से कम आप लोग, ऐसा लग रहा है। ऑप्शन बी आखेट के चित्र। आगे पूछा जा रहा है भारतीय चित्रकला का इतिहास कितने वर्षों का है? पाँच हजार वर्ष, छः हजार वर्ष, दो हजार वर्ष, सात हजार वर्ष। आ गया कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन, बताइए क्या करेक्ट होता है? सभी को करना है। हम्म हो गए कंफ्यूज। चलिए ऑप्शन ए सही होता है, ये है पाँच हजार वर्ष का। ठीक है, आगे अधिकांश प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ मिलते हैं? मंदिरों में, महलों में, गुफाओं में, विहारों में। बताइए। ये आयोग के अनुसार के आंसर हैं, ठीक है, आयोग के अनुसार लगाया गया है पाँच हजार वर्ष। ठीक है, वैसे सात भी कहीं कहीं मिलता है। चलिए बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का। मोस्टली तो हमने सात हज़ार ही देखा है, लेकिन इसमें पाँच हज़ार दे रहा है, तो चलिए पाँच ही हज़ार मान लीजिए। चलिए उसमें कुछ बीसी वगैरह का कुछ सिस्टम होता है। चलिए चलिए आंसर पे बढ़ते हैं इसके। आपका सही है ऑप्शन सी गुफाओं में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे दे रहा है प्रागैतिहासिक चित्रों में किसका महत्व है? रेखा रंग, रेखा रंग, प्रकृति। बताइए क्या है फोर्टी थ्री।
छापिए जल्दी से। हम्म कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें मिलेंगी आपको डेली शाम को सात बजे। ऑप्शन, अरे ऑप्शन ए रेखा का, ठीक है। रेखाओं के सबसे ज़्यादा चित्र मिले प्रागैतिहासिक काल में, याद रखना है। प्रागैतिहासिक चित्र क्या है? ग्रंथ चित्र, गुहा चित्र, कागज पर बने चित्र या फिर वस्त्र पर बने चित्र? बताओ, बताइए जल्दी से, क्या होता है राइट आंसर? बिल्कुल शाबाश, ऑप्शन बी ये है गुहा चित्र, ठीक है। कोई बातचीत नहीं, केवल पढ़ाई पर फोकस रहेगा, ठीक है। हम कमेंट लेंगे बाद में, जो आप लोग बाहर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम कुछ नहीं देखेंगे, जो आप लोग बाहर कमेंट करेंगे हम उसी को ध्यान देंगे। बताइए, प्रागैतिहासिक भारतीय चित्रकला किस सतह पर बनाई गई? लकड़ी के पटों पर, वृक्ष की छालों पर, तालपत्रों पर, चट्टानों पर? बताइए। यहाँ केवल आंसर देखा जाएगा बस। बताइए क्या होता है राइट आंसर? शाबाश, वेरी गुड, आंसर सही है आपका ऑप्शन डी चट्टानों पर। आगे, दक्षिणी भारत का कौन सा केंद्र प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए मशहूर है? बेल्लारी, लोथल, मद्रास, कर्नाटक। छापो जल्दी से। शाबाश, आप लोगों के तो आंसर भी आ जाते हैं हमसे बोलने के पहले। हम्म वेरी गुड। चलिए आंसर की बात करते हैं, बिल्कुल सही है ऑप्शन ए बेल्लारी। आगे, अरे पूछा जा रहा है इनमें से कौन असंबद्ध है? मिर्जापुर, सिंगनपुर, भीमबेटका, बाघ। बताइए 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 बताइए। ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर। शाबाश, देख लिए हैं क्या? ऑप्शन डी होगा, ठीक है, बाघ, सिंगनपुर, मिर्जापुर, भीमबेटका, ये सब एक ही उसमें। आगे चलते हैं, आ जाती है मध्य प्रदेश की गुफाएं, पढ़ लेते हैं, काहे को छोड़ें। चलिए, पंचमढ़ी क्षेत्र के चित्रों को प्रकाश में लाने का श्रेय किस विद्वान को प्राप्त है? D H Gordon, Manoranjan Ghosh, Stuart Piggott, इनमें से कोई नहीं। छापो जल्दी से। हम्म करिए जल्दी से। चलिए आंसर की बात करते हैं, ऑप्शन ए ये है डी एच गार्डन, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ तक हो गया, आगे बढ़ते हैं।
ये नहीं करवाए हैं क्या? ये क्वेश्चन नहीं करवाए हैं शायद। हाँ, ये क्वेश्चन नहीं हुए हैं शायद शायद। चलिए इनको भी देख लेते हैं। भारतीय चित्रकला के प्राचीन केंद्र कहाँ हैं? नहीं, ये तो हो गए हैं ना। हम्म, हो गए हो गए हो गए हो गए। एक सेकेंड, चलिए यहाँ से पढ़ना है। पूछा जा रहा है मिट्टी के बर्तनों का आविष्कार किस काल में हुआ है? बताइए। पुरापाषाण काल में, नवपाषाण काल में, सिंधु सभ्यता में, मध्य पाषाण काल में। बताइए। छापो जल्दी से। हाँ, हो चुके हैं वो ऊपर वाले। ठीक है, चलिए करिए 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 जल्दी से। चलिए, हाँ चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। आपका बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी नव पाषाण काल में। आगे, भीमबेटका गुफा का मतलब कहाँ स्थित है? राजस्थान में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में। बताइए। और देखिए आपका बिल्कुल से सीधा सा संबंध क्वेश्चन से होना चाहिए, बाकी चीज़ों से नहीं। ठीक है, ना बातचीत, ना किसी पर कोई कमेंट। ठीक है, बिल्कुल शाबाश। आंसर की बात करते हैं, आपका बिल्कुल सही है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश में। आगे, होशंगाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? नर्मदा, कावेरी, गंगा, यमुना। <clears throat> बताइए। हम्म, दौड़िए बिल्कुल से फास्ट, शाबाश। ऑप्शन ए ये है नर्मदा। आगे चलते हैं। न, हाँ नर्मदा ही है। चलिए आगे, भीमबेटका में प्राप्त होने वाले शैल चित्र अधिकतर कहाँ बने हुए हैं? बताइए। फर्श पर, मुंडेरों पर, दीवार व छत पर, गुफाओं के द्वार पर। भीमबेटका की बात हो रही है इधर पे। करिए सभी। और जो अभी आया है बीच से वो लाइक फटाक से कर ले, ठीक है। और जिसने सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन टाइम पे आ जाए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आंसर की तरफ। बिल्कुल सही है, दीवार पर, छत पर, दीवार और छत पे। भीमबेटका कहाँ है? लखनिया दरी, होशंगाबाद, वाराणसी, मिर्ज़ापुर। बिल्कुल से तैयारी को धार देते रहिए डेली शाम को सात बजे, कोई टाइम पास नहीं, सीधे एग्जाम पे बार। ऑप्शन बी होशंगाबाद, ठीक है। आगे, भीमबेटका की गुफाएं कहाँ हैं? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश। बताइए। 54, भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर हैं? छापो। बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन डी ये है मध्य प्रदेश में। आगे चलते हैं। चलिए, होशंगाबाद किस प्रदेश में है? बताइए। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार, कहाँ है?
बताइए। ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में। ठीक है, मिलाते जाइए अपने, ठीक है, कितने गलत कर रहे हैं कितने सही कर रहे हैं, और आंक लीजिए अपने आप को कि कितनी तैयारी है आपकी। बताइए कितनी गुफाएं हैं भीमबेटका में? तीस हैं कि छः सौ हैं कि एक कऊ नहीं है? अरे वाह, होशियार हो गए हैं बच्चे तो। चलिए आंसर फटाफट दे रहे हैं, ऑप्शन बी छः सौ। क्या होता है? ऑप्शन बी छः सौ। आगे, भीमबेटका के गुफा चित्रों में सबसे अधिक कौन सा रंग प्रयोग हुआ है? बैंगनी, हरा, पीला, लाल। बताइए। हम्म <laughs> चलिए आंसर करिए। शाबाश। आंसर की बात आती है तो क्या होता है right answer? Option B, sorry option D लाल। ठीक है, सबसे ज़्यादा किसका हुआ है? लाल का। चलिए, भीमबेटका किस शहर में है? मिर्ज़ापुर में, भोपाल में, इंदौर में, रायपुर में। मतलब किसके पास में है ये पूछा है, ये तो बता देंगे ना आप लोग, तो घूम आए हैं जाके भीमबेटका में, है ना, क्या पता वहीं बैठे हो, वहीं से देख रहे हो क्लास, है ना। चलिए बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी भोपाल में। ठीक है, पहुंच जाएंगे ना भीमबेटका, वहाँ पे सब भूत सब मिलेंगे, जितने भी पुराने सब है ना, सब वहाँ पे मिलेंगे बैठे हुए, डर और जाएंगे आप लोग। बताइए क्या है भीमबेटका? नगर है, जंगल है, पहाड़ी है, मंदिर का है? हमें तो लगता है मंदिर है, क्या है? <laughs> चलिए चलो आंसर है ऑप्शन सी, ये पहाड़ी है। ठीक है, यहाँ पर चित्र मिलते हैं भीमबेटका के। ठीक है, चलिए, हम्म, भूत बाबा मिलेगा, उठा के ले जाएगा झोली में डाल के। होशंगाबाद क्षेत्र के आदमगढ़ पहाड़ी में चित्र किसके हैं? प्रागैतिहासिक काल के, प्राचीन काल के, मध्यकाल के, आधुनिक काल के। बताइए फटाफट। शाबाश, वेरी गुड। चलिए आंसर बताते हैं, ऑप्शन ए प्रागैतिहासिक काल के। ठीक है, आगे चलते हैं। पंचमढ़ी गुहा चित्र किस प्रदेश में है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तरांचल। बताइए क्या होता है राइट आंसर? 61 ऑप्शन की बात करते हैं तो कहाँ है Pachmarhi? Option A Pachmarhi, sorry Madhya Pradesh में। ठीक है, चलिए चलते हैं आगे अपने कर्तव्य पथ पर। भीमबेटका नामक पहाड़ी से कितनी गुफाएं मिली हैं? छाप दो, ये तो रट गई हैं सभी को, है ना। तीस, छः सौ, दो सौ पचासी, एक सौ पैंतीस। मैथ तो आपकी बिल्कुल से कुकड़ू कू है, है ना।
बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी 600। आगे से जब सरकार कहीं की गुफाएं गिनने जाएगी तो आप ही लोगों को भेज दिया जाएगा, है ना। आप लोगों की मैथ बहुत अच्छी है, बिल्कुल से रटे हैं आप। <laughs> बताइए बताइए क्या है, भीमबेटका की खोज कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ उनसठ में। बताइए। चलिए बिल्कुल शाबाश, चलिए बिल्कुल, हम्म चलिए आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए उन्नीस सौ अंठावन में। यहीं पर सब याद हो जाएगा, ठीक है, परेशान नहीं होना है। पंचमढ़ी की खोज किसने की थी? जी आर हंटर ने, काकबर्न ने, कनिंघम ने, आर डी बनर्जी ने। किसने की थी पंचमढ़ी की खोज? बताइए। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं, option A G R Hunter ने, ठीक है। एक और नाम मिल, देखने को मिलता है गार्डन करके, उन्होंने भी खोज की थी, ठीक है, दोनों ने दो दो साल के अंतराल में की थी, ठीक है, याद रखना है। आ गया कथन और कारण का बहुत दिन से आया नहीं था। चलिए बता दीजिए कौन सा सही है कौन सा गलत है, कैसा क्या है, देख लीजिए, आंसर आपके सामने है। नज़रों पे जोर डालिए, हम ही ना करेंगे सब कुछ की बिल्कुल से जूम कर दीजिए। मध्य प्रदेश में प्रागैतिहासिक चित्रों की अधिकतर संख्या प्राप्त होती है, ये बोल रहा है कथन, कारण भी बोल देता है। प्रागैतिहासिक काल में व्यक्ति इस क्षेत्र में रहना अधिक पसंद करते थे। ये चार ऑप्शन हैं, अब बता दीजिए। चलिए चलिए बताते हैं आंसर। आंसर आपका सही होता है, लीजिए देख लीजिए, लीजिए देख लीजिए, आंखें तो भगवान ने दी नहीं है। चलिए बड़ा दुख की बात है। आंसर सही है आपका ऑप्शन बी, का और खा दोनों सही हैं, ठीक है, लेकिन जो है का खा का सही स्पष्टीकरण नहीं दे रहा है, बाकी दोनों कथन बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे पूछा जा रहा है भीमबेटका की शिला जो है, शिला उत्कीर्ण चित्रकारी किस अवधि की है, सॉरी अवधि की है, बताइए। बताओ। Neolithic, palaeolithic, chalcolithic, mesolithic. Bhimbetka है, भीम भीम भीम, शाबाश, वेरी गुड, हम्म अच्छी तैयारी है। क्या है? ऑप्शन डी सही होगा, ये है मीजोलिथिक की, है ना। चलिए <laughs> मीजोलिथिक की नहीं है पगलो, ये है नवपाषाण काल का है भीमबेटका, ठीक है ना। हम्म ऑप्शन ए सही होता है। चलिए आगे चलते हैं। आगे आता है किस स्थान पर भारतीय पूर्व ऐतिहासिक चित्रकारी के नमूने मिलते हैं? होशंगाबाद, अयोध्या, भीमबेटका, औरंगाबाद। बताइए, कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी, ऑप्शन ए ही सही होगा, ठीक है। चलिए किस स्थान पर भारतीय पूर्व ऐतिहासिक चित्रकारी के नमूने मिलते हैं? अभी हमने लगा दिया था, और भी लोग होते ना तो बस, हाँ मैम बिल्कुल बी सही होगा। <laughs> चलिए आंसर सही है ऑप्शन सी, ये है भीमबेटका। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी किसी में। आगे चलते हैं। भीमबेटका में प्राप्त होने वाले शैल चित्र अधिकतर कहाँ बने हुए हैं? फर्श पर, मुंडेरों पर, दीवार या छत पर, गुफाओं के द्वार पर। बताइए, मजा आ रहा है क्लास में? नहीं आ रहा है? हम्म, ऐसे ही कंफ्यूज करेंगे आपको। बताइए क्या होता है। चलिए आंसर की बात करते हैं। ऑप्शन सी ये है दीवार व छत पर। आगे, होशंगाबाद में प्राप्त प्रागैतिहासिक काल के चित्र बने हैं गुफाओं में, घरों की दीवारों पर, शैलाश्रयों में, लकड़ी पर। बताइए कहाँ बने हैं? चलिए आंसर की बात, ये बने हैं गुफाओं में, मतलब शैलाश्रयों में। आगे पत्थर पे। आगे भीमबेटका गुफाएं कहाँ हैं? राजस्थान में, <clears throat> यूपी में, बिहार में, मध्य प्रदेश में। बताइए भीमबेटका कहाँ है? बिहार में है कि राजस्थान में? बताओ जल्दी से। अरे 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 अरे, ये कहाँ भग रहे हैं आप लोग? हम तो कह रहे हैं राजस्थान में है कि बिहार में है। अच्छा चलिए, जहाँ भीड़ जाएगी वहाँ हम भी जाएंगे। ऑप्शन डी मध्य प्रदेश में है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे आ रहा है कथन कारण का, तो क्या करें इसको, चलिए देख लेते हैं। ठीक है, मध्य प्रदेश में प्रागैतिहासिक चित्रों की अधिकतर संख्या प्राप्त हुई है। प्रागैतिहासिक काल में व्यक्ति इस क्षेत्र में रहना अधिक पसंद करते थे। बताइए, ये दोनों हैं। ठीक है, आगे का पार्ट देखते हैं क्या है। यही क्वेश्चन अभी ऊपर हुआ था। ठीक है, सीधे देख लीजिए, का और खा दोनों, मतलब ये नहीं हुआ था, दूसरा ही हुआ था। चलिए देख लेते हैं, का सही है लेकिन खा असत्य है। ठीक है, याद रखना है, का सही है लेकिन खा असत्य है। ठीक है, चलिए, भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया गया है? बताइए, जिराफ ग्रुप जो है कहाँ पाया गया है? आदमगढ़ में, रामगढ़ में, मिर्जापुर में, पंचमढ़ी में। बताइए। हाँ, ऊपर वाला वो दूसरा क्वेश्चन था, हम सोचे वही है। बताइए क्या है।
चलिए बिल्कुल शाबाश, आंसर पे बढ़िए, आंसर पे 72 बिल्कुल आंसर की बात करते हैं, आपका सही होता है ऑप्शन ए, ये है आदमगढ़। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सी प्रागैतिहासिक गुफा मध्य प्रदेश में नहीं है? सिंगनपुर, आदमगढ़, भीमबेटका, लिखुनिया। छापी जल्दी से। प्रागैतिहासिक गुफा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है, कौन सी? क्या होता है? सभी करिए सभी। चलिए आंसर सही है ऑप्शन डी, ये है लिखुनिया। ठीक है, आगे चलते हैं। भीमबेटका के चित्रों की खोज सर्वप्रथम किसने की? श्री रामकृष्ण दास ने, श्री रामचंद्र शुक्ल ने, वी एस वाकणकर ने, नंदलाल बसु ने। बताइए, बहुत सिंपल सा है। हम्म चलिए आंसर पे बढ़ते हैं। बिल्कुल सही है ऑप्शन सी वी एस वाकणकर। दो से तीन बार हो चुका है ये क्वेश्चन। पूछा जा रहा है भीमबेटका, लखनिया दरी और पंचमढ़ी कहाँ पर हैं? किसके लिए फेमस है? मतलब बौद्ध स्तूप के लिए, प्रागैतिहासिक चित्र के लिए, विष्णु मंदिर के लिए, गुफा के लिए। छापो जल्दी से, स्लो नहीं चलना है, छड़ी पड़ेगी छड़ी। <laughs> चलिए आंसर बताते हैं। ठीक है, बताते हैं आंसर ऑप्शन बी, ये है प्रागैतिहासिक चित्रों के लिए। ठीक है, याद रखना है। आगे चलते हैं। प्रागैतिहासिक चित्रों का क्षेत्र कौन सा है? मिर्जापुर किस प्रदेश में है? उत्तर प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में है, बिहार में है। मिर्जापुर तो नहीं भूल सकते कहाँ पर है, बताइए। हम्म सबसे पहले इसी की हुई थी खोज, बताइए। सबसे पहले चित्र यहीं पे मिलते हैं। बिल्कुल ऑप्शन ए, ये है उत्तर प्रदेश वाले हैं भाई, यूपी वाले। आगे आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है पंचमढ़ी किस प्रदेश में है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात। बताइए पंचमढ़ी जो है किस कहाँ पर है, ये पूछा है। बहुत सिंपल सा है, गलत तो नहीं होगा ना। चलिए आंसर है ऑप्शन बी, ये है एमपी में। आगे चलते हैं तो क्या आवत है, आता है प्रागैतिहासिक चित्रों के विषय क्या है? पशु, मानव, पक्षी, पशु, मानव, पक्षी तीनों हैं। बताइए विषय। जब हमने थ्योरी पढ़ाई है आपको, एक सेकेंड, हम्म, जब हमने आपको थ्योरी पढ़ाई थी तो हर क्वेश्चन हमने पॉइंट में लिखवाया था, हर क्वेश्चन को हमने पॉइंट में लिखवाया था और हर चीज़ हमने यहीं पे लिखवाई थी। जिसने पढ़ी होगी बहुत अच्छे से उसका तो गलत हो ही नहीं सकता है। आंसर सही है ऑप्शन डी, पशु, मानव, पक्षी। आगे पूछा जा रहा है अधिकांश प्रागैतिहासिक चित्रों के रंग क्या है? गेरुआ, काला, श्वेत, नीला। छापो जल्दी से।
क्या है? आंसर सही है आपका ऑप्शन ए गेरुआ। अभी हमने ऊपर पढ़ाया था लाल, तो गेरुआ भी लाल ही होता है। आगे पूछा जा रहा है भीमबेटका में कौन से चित्र हैं? प्रागैतिहासिक, मुगल, बौद्ध, जैन। सिंपल सा है, गलत तो नहीं होगा ना? टीजीटी 2003 का है ये वाला क्वेश्चन जो हमने ऊपर पूछा है। क्या होता है राइट आंसर इसका? इसका आंसर भी बिल्कुल ऑप्शन ए होता है प्रागैतिहासिक काल में। ठीक है, आगे चलते हैं और नब्बे क्वेश्चन देख लीजिए, फिर बढ़ते हैं कल की क्लास में। ठीक है, होशंगाबाद चित्र, मतलब होशंगाबाद जो है ये किस चित्रकला के लिए जाना जाता है? मालवा चित्रकला, दक्षिणी चित्रकला, शैल चित्रकला, मुगल चित्रकला। बताइए। 81। चलिए आंसर की बात करते हैं, आपका सही है ऑप्शन सी, ये है शैल चित्रकला के लिए। आगे चलते हैं, चलिए पूछा जा रहा है पंचमढ़ी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, पश्चिम बंगाल में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में। बताइए, गलत करेंगे क्या ये जीरो वाला क्वेश्चन भी? हम्म, चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। आंसर की तरफ ऑप्शन सी, ये है मध्य प्रदेश में। आगे भीमबेटका कहाँ पर है? रा, राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, मध्य प्रदेश में। बताइए उत्तर प्रदेश में है कि बिहार में है? कहाँ पर है ये भीमबेटका? हम्म, फिर से अलग चलने लगे आप लोग। हम कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में है कि बिहार में है, आप लोग जाने कहाँ जा रहे हैं? अच्छा चलिए चलिए, जहाँ भीड़ जाएगी वहाँ हम जाएंगे। ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। आगे अब ये उत्तर प्रदेश की गुफाएं हैं, इन्हें हम पढ़ेंगे कल। ठीक है, अपने यूपी वाले भाई साहब को हम पढ़ेंगे कल। आज हमने एमपी निपटा दिया। ठीक है, यहीं से क्वेश्चन बनेंगे। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे। ठीक है, अच्छा पब्लिकेशन माना जाता है यूथ का, इसलिए हमने स्टार्ट कर दिया है यूथ। ठीक है, चलिए, हाँ इसमें गलतियाँ थोड़ा सा मिलती तो हैं, गलतियाँ तो सभी में होती हैं, इंसान में भी हो, इंसान में गलतियाँ ही होती हैं, थोड़ी बहुत तो होती हैं सभी में। ठीक है, और इंसान ने ही बुक बनाई है तो गलतियाँ होना तो स्वाभाविक है, लेकिन ये है कि अदर पब्लिकेशन की अपेक्षा यूथ में थोड़ा सा कम है। ठीक है, चलिए चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और अगर बच्चे नए हैं, जो बच्चे नए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिसने अभी वीडियो लाइक ना की हो तो लाइक वाइक कर लीजिएगा, अच्छी लग रही हो तो। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में धुआंधार सेशन के साथ। हम यहाँ पर कमेंट नहीं लेंगे, जो कमेंट आप बाहर करेंगे, बाहर कमेंट में करेंगे, ये लाइव वाले हम नहीं देखेंगे। जो लास्ट में आप कमेंट करेंगे उसी को हम देखेंगे। ठीक है, उसी का हम रिप्लाई देंगे। यहाँ पर कोई बातचीत नहीं, केवल पढ़ाई वाला माहौल। ठीक है, चलिए चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। हाँ थैंक यू, थैंक यू सभी लोगों को, थैंक यू। चलिए bye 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 bye, good night, सो जाइए आराम से। चलिए।